Jharkhand polytechnic 2023 एक ऐसा पॉलिटेक्निक जिसके ऊपर बहुत ही कम वीडियोस डिज़ाइन किए जाते हैं। यूट्यूब पे बहुत ही कम ऐसे चैनल्स होंगे जो Jharkhand Polytechnic के बारे में एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं। लेकिन टेंशन मत लीजिए, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से एकदम एग्जैक्ट Jharkhand Polytechnic के लिए ये वीडियो होने वाली है और इस वीडियो के माध्यम से आपको ये पता चलने वाला है कि Jharkhand Polytechnic में सरकारी कॉलेज के लिए कम से कम कितना मार्क्स आपका होना चाहिए। और लास्ट तक अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको पूरी चीज़ें बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप पता चलने वाली है। सो आइए स्टूडेंट्स, अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और एक एक करके सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से समझते हैं। मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और जो मैं लिख रहा हूँ उसके बारे में अच्छे से पहले समझिएगा, ताकि आपको चीज़ें बिल्कुल स्पष्ट तरीके से क्लियर हों। डियर स्टूडेंट्स, Jharkhand Polytechnic में तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहला मैथमेटिक्स, दूसरा फिजिक्स और तीसरा आपका होता है केमिस्ट्री। तीनों से 50-50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अर्थात मैथ से पचास पचास क्वेश्चन, फिजिक्स से 50 क्वेश्चन, इसके अलावा केमिस्ट्री से 50 क्वेश्चन, अर्थात टोटल जो है वो 150 क्वेश्चंस आपके Jharkhand Polytechnic में पूछे जाते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए जो है वो एक मार्क्स दिए जाते हैं, मतलब अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तो प्लस वन मार्क्स आपको दे दिए जाएंगे। क्लियर बात? और अगर वहीं आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो वन बाई फोर मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे। ये पॉइंट्स भी आपको याद रखना है। इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये है सिंपल और एकदम साफ शब्दों में कि Jharkhand Polytechnic में नेगेटिव मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग जो होती है वो होती है। एकदम बिल्कुल सही सुना आपने। यूपी और बिहार और झारखंड ये तीन ऐसे पॉलिटेक्निक हैं जिसके लिए स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। सो यूपी में भी माइनस मार्किंग होती है, बिहार में नहीं होती, लेकिन Jharkhand Polytechnic में भी माइनस मार्किंग होती है। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। तो यूपी और Jharkhand Polytechnic में माइनस मार्किंग होती है और अगर आप Jharkhand Polytechnic में कोई भी एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो जितना भी सही प्रश्न सही करने पर आपको नंबर मिले हैं उसमें से एक बटा चार नंबर आपका काट लिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, ध्यान से सुनिएगा, मान लीजिए 150 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए, मान क्या लीजिए सच में पूछे ही जाते हैं। अब उसमें से आपने 102 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, जिसमें से आपके 90 क्वेश्चन सही हुए और 12 क्वेश्चन आपके गलत हो गए। सो प्रत्येक क्वेश्चन का एक नंबर मिलता है। इस हिसाब से आपको 90 नंबर सही क्वेश्चंस के मिल गए, 90 गुणे एक बराबर 90। लेकिन माइनस मार्किंग होने के कारण ये 12 क्वेश्चन जो आपने गलत किया है उसके नंबर्स आपके कटेंगे। तो एक क्वेश्चन के लिए एक बटा चार मार्क्स काट लिया जाता है। तो 12 क्वेश्चन गलत हुए तो कितने नंबर कट गए? 3 नंबर आपके कट जाएंगे। तो अब 90 में से 3 घटा देंगे आप तो आपके एग्जैक्ट नंबर कितने बने? 87 नंबर। ठीक है, तो इस तरीके से काउंटिंग होती है और इस तरीके से आपके नंबर्स दिए जाते हैं। मैं एक ही चीज़ आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप Jharkhand Polytechnic के स्टूडेंट्स हैं तो आप माइनस मार्किंग को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली लें और कोई भी क्वेश्चन गलत करके ना आए, क्योंकि माइनस मार्किंग के वजह से एक नंबर भी अगर घटता है ना तो आपकी रैंक हज़ारों में ऊपर नीचे चली जाती है। इसलिए आपको एग्जैक्ट वही क्वेश्चन सही करने हैं जिस पे आपको हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है। अब जान लेते हैं कि इसका कट ऑफ क्या होता है। मतलब अगर आप Jharkhand Polytechnic का एक तरीके से सरकारी कॉलेज प्राप्त करना चाहते हैं तो इसका कट ऑफ मार्क्स क्या है, कितना न्यूनतम से न्यूनतम नंबर लाने पे इसमें आपका Admission हो जाएगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप Jharkhand Polytechnic में किसी भी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं तो ऐसी स्थिति में अगर आप 80 से लेके और पंचानवे नंबर तक प्राप्त कर लेते हैं 150 नंबर में, तो कहीं ना कहीं किसी न किसी कॉलेज में, सरकारी कॉलेज में आपका Admission ज़रूर मिल जाएगा। हाँ, अगर आप टॉप कॉलेज की आस में हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा नंबर आपको लाना पड़ेगा, हंड्रेड प्लस नंबर स्कोर करना पड़ेगा। बट अगर आप नॉर्मल कॉलेज से भी संतुष्ट हैं, बस वो गवर्नमेंट कॉलेज होना चाहिए, आप किसी भी कैटेगरी के हैं, चाहे जनरल के, चाहे ओबीसी, एससी, एसटी, कुछ भी, तो आप अस्सी से पंचानवे नंबर लेके आइए, ये न्यूनतम अंक है। इतना अंक लाने के पश्चात आपका कहीं ना कहीं किसी न किसी सरकारी कॉलेज में Admission मिल जाएगा। ये हर बार के लिए होता है और कई बच्चों की काउंसलिंग कराने पे हमें पूरी तरीके से पता है। उम्मीद है स्टूडेंट्स कि हमारी ये छोटी सी वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको सारी चीज़ें समझ आ गई तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और पॉलिटेक्निक से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन आपको हमारे इस चैनल pandey ji technical पर मिल जाएगी। सो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। Thank you so much students for watching this video. God bless you all. Love you all students. Take care.